बताइए आपके शेयर्स कौन से हैं आज के?
तो व्यू है कि निफ्टी चौपी रहेगा, इंडाइसिस बैंक निफ्टी सब चौपी रहेंगे, buy on dip sell on resistance वाला माहौल अगले हफ्ते तक चलेगा, बट स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन जारी रहेगा। तो उसके चलते दो स्टॉक पिक्स है मेरा। पहला है HDFC bank, काफी सिग्निफिकेंट करेक्शन हुआ है टॉप ऑफ 1800 के आसपास से और ओवरसोल्ड है पैरामीटर्स। आप कल देखें तो 1600 के लेवल से अच्छी खासी डे ट्रेडिंग में उछाल देखने को मिली थी। 1600 पे डेरिवेटिव्स की आप स्ट्रॉन्ग पुट राइटिंग की पोजीशनिंग भी है। तो मेरा मानना है कि HDFC bank में जरूर यहाँ पे एक बाइंग डिमांड बनेगा, यहाँ से एक पुल बैक अटेम्प्ट करेगा। तो यह ये आपको बाय करना है फॉर टारगेट्स ऑफ 1657 पहला इंट्राडे टारगेट और 1685 में भी शॉर्ट टर्म टारगेट, और ये ट्रेड में आप 1594 का स्टॉप लॉस बनाइए। दूसरा ट्रेड रहेगा ITC. ITC में ये स्टॉक मैंने आपके शो में पिछले हफ्ते भी रेकमेंड करा था और एक अच्छे खासे बेस फॉर्मेशन 420 पे बनने के बाद ये स्टॉक ने 440 जो एक रेजिस्टेंस था डेढ़ से दो महीने का उसको सक्सेसफुली ब्रेक करा है। तो एक बहुत ही पॉजिटिव मोमेंटम इंडिकेशन है और यहाँ से स्टॉक 480 तक जाने की उम्मीद लग रही है। लॉन्ग पोजीशन ज्यादा हो रहे डेरिवेटिव्स में, तो मैं कहूंगा ITC करंट रेट पे आप बाय करें for targets of 477 to 491 है सेकंड टारगेट। ट्रेड में आप 445 का स्टॉप लॉस बनाएं।
सी बैंक में तेजी करके चलिए और ITC भी अच्छा लग रहा है 477, 491 के टारगेट्स के लिए आप यहाँ पर तेजी करके चल सकते हैं। अंशु जी, आपकी कॉल्स रह गई थी, बताइए आप कहाँ पर आज ट्रेड के मौके देख रहे हैं?
पर देखिए, जैसा अक्षय जी ने और डिम्पी जी ने कहा, मैं भी एग्री कर रहा हूँ कि इंडेक्स के बाहर ही ट्रेड्स ढूंढने चाहिए। तो पहला मिड कैप काउंटर रहेगा कार ट्रेड। कार ट्रेड में देखिए 128 हफ्ते का कप एंड हैंडल पैटर्न बना है और राइट साइड में फ्लैगिश काइंड ऑफ एक्शन है, जहाँ पे अब 20 और 50 डे मूविंग एवरेज एकदम से क्लोज बाई है और लॉन्च पैड की तरह काम कर सकते हैं। वो कार ट्रेड खरीदना चाहिए आठ सौ तीस रुपये में, आठ सौ रुपये का क्लोजिंग बेसिस पे स्टॉप लॉस रहेगा। इमीडिएट टारगेट नौ सौ रुपये का रहेगा क्योंकि वही स्विंग हाई है, उसके ऊपर पूरा स्ट्रक्चर का हाई 970 है, तो ये दो टारगेट्स मिल सकते हैं। दूसरा काउंटर डेरिवेटिव स्पेस से रहेगा जीएमआर इंफ्रा। यहाँ पे पैंसठ दिन का एक बेस बना था, ब्रेकआउट होने के बाद सत्रह दिन का बेस ऑन बेस पैटर्न बना है, तो यहाँ से फ्रेश ब्रेकआउट दिख रहा है स्टॉक में। जैसे ही स्टॉक में 100.3 निकलेगा बड़ा मोमेंटम स्टार्ट होगा, 109 110 रुपए तक जा सकता है। बट फिलहाल के लिए मोमेंटम जब तक आ रहा है तब तक प्रीएम्प्टिव बाई करना चाहिए। 98.7 पे, अ, 96.7 का स्टॉप लॉस रहेगा, एक सौ एक सत्तर का इमीडिएट टारगेट रहेगा। फिबोनाची एक्सटेंशन का वहाँ पे रेजिस्टेंस है और ये लेवल निकलने के बाद जब मोमेंटम डेवलप होगा तो स्टॉक में 108 109 तक की अच्छी अपसाइड बनती हुई दिखेगी। तो ना सिर्फ एक से दो दिन के लिए बल्कि एक से दो हफ्ते के लिए अगर जीएमआर प्ले करते हैं तो 10% के ऊपर का रिटर्न यहाँ मिल सकता है। तो ये दो काउंटर रहेंगे मेरी तरफ से।
ओके, तो इंडेक्स से HDFC bank, ITC पर अक्षय ने कॉल दी और दो मिड कैप stocks इंडेक्स के बाहर अंशु जी ने सजेस्ट किए, कार ट्रेड और जीएमआर इंफ्रा, यहाँ पर आप नजर रखिए। आदित्य जी, आपकी तरफ से कौन से ट्रेड होंगे आज के लिए?
देखिए, ऐसा जैसे हमारी बात चल रही थी कि जिस हिसाब से बाजार में वॉलेटिलिटी है और हमारे पैनलिस्ट ने बोला चॉपीनेस है, मेरा भी यही मानना है कि बाजार में चॉपीनेस है तो थोड़ी बहुत सेफ्टी लो बीटा stocks का प्रेफरेंस मेरा रहेगा। हाई बीटा काउंटर से हटके थोड़ा लो बीटा में जाना चाहूंगा। डॉक्टर रेड्डी मुझे लगता है एक अच्छा काउंटर है डिफेंसिव स्पेस में। इसमें थोड़ा सा ब्रेकआउट है, अगर कुछ वीकली टाइम फ्रेम में देखें इसको बाय किया जा सकता है सिक्स फाइव नाइन फोर में, सिक्स फोर सेवन नाइन रहेगा स्टॉप लॉस और सिक्स एट टू जीरो रहेगा टारगेट। सेकंड पिक ग्लेनमार्क रहेगी, अगेन फार्मा स्पेस से, इसको बाय कर सकते हैं वन थ्री एट फोर में, वन थ्री टू जीरो रहेगा स्टॉप लॉस और टारगेट रहेगा वन फोर फाइव जीरो।
ठीक है सर, आपके तो दोनों के दोनों शेयर फार्मास्यूटिकल्स के हैं, तो ग्रोथ विद कॉशियसनेस आपको साफ दिख रहा है आपके चेहरे से भी। और आप बता रहे हैं कि डॉक्टर रेड्डीज और ग्लेनमार्क ये दो सौदे हैं जिस पे आपको ध्यान रखना है, प्लस करने के लिए बता रहे हैं इन दोनों में। अच्छा, अंशुल जी कह रहे हैं कि कार ट्रेड पे ध्यान रखना। अंशुल जी के कॉल पे फायर करो भैया स्क्रीन पर, ताकि हम अच्छे से स्टॉप लॉस टारगेट नोटिस कर पाएँ। एक तो कार ट्रेड और दूसरा जीएमआर इंफ्रा, ठीक है, एयरपोर्ट के नाम से मिलेगा, अब इंफ्रा नहीं रह गया वो, तो जीएमआर एयरपोर्ट हो गया। दूसरा अक्षय पी भागवत कह रहे हैं कि HDFC bank, देखो HDFC bank के बारे में बताया हम आपको, 1800 के आसपास हमने बोला था कि एक बार ये वीक होगा और हमारा अपना मानना है 1600 आएगा। एग्जैक्टली आप लो चेक कर लो, 1600 का ही लगा है और कल 1621 के आसपास बंद हुआ है। छोटा सा एक पुल बैक और मारेगा, सोलह सत्तावन, सोलह पचासी तक भी ला सकते हैं, इसलिए मैं इस शेयर ट्रेड के साथ 100% एग्री करता हूँ। और दूसरा ITC भी एक डिफेंसिव कॉल है, तो अगर आप देख रहे होगे ना स्क्रीन पर तो आपको तीन शेयर छः में से <coughs> थोड़े डिफेंसिव इन नेचर है, जैसे डॉक्टर रेड्डीज है, ग्लेनमार्क है, ITC है, HDFC bank pull back का है, कार ट्रेड और GMR airport ही अलग अलग तरीके से होते हैं। तो कोई भी बड़े एक्सपेरिमेंट या रिस्क टेकिंग कॉल्स नहीं आई हैं, बहुत साफ सुथरे नीट एंड क्लीन, ज़्यादा नफ़ा नुकसान ना होने वाले, आराम से शांति से करने वाले ट्रेड है, क्योंकि थोड़ी उथल पुथल है। आज सेटलमेंट का डे है, आज फिर फ्राइडे भी है, तो देखते हैं आज क्या होता है, लेकिन इन्हीं ट्रेड का बेनिफिट आप ज़रूर लीजिएगा। ये हमने सारे के सारे ट्रेड स्क्रीन पर दिखा दिए। अब मैं चाइना से एक डाटा आया है, आ, ये चाइना का ट्रेड डाटा है जो कि एजेंसीज के हवाले से खबर आई है कि 8% ग्रोथ आनी चाहिए थी, ग्रोथ आई है 8.5% की। आप इसको दो हिस्सों से देख सकते हैं। पहला, इसमें ग्लोबल मार्केट्स की छवि साफ दिखती है कि किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है। चाइना टिपिकली जिस चीज़ के लिए जाना जाता है एक्सपोर्ट्स के लिए, वो अपना अच्छा कर रहा है, जितना अनुमान था उससे कहीं ज़्यादा है।
दूसरी इसके अंदर छुपी हुई चीज़ क्या है कि वैसी कोई दिक्कत नहीं है चाइना के अंदर, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो आपका पीयर ऑलरेडी एक अवेलेबल है। पहले जब चाइना की प्रॉब्लम थी तो मनी काफ़ी हद तक मूव होकर इंडिया में आई, लेकिन अगर वो डाटा इस तरह के अनुमान से ज़्यादा दिखाएगा या अनुमान के बेहतर भी दिखा सकता है तो वो आपके लिए एक थोड़ा सा सेटबैक के तौर पर भी हो सकता है। लेकिन वैसे मैं अगर आप मेरे से पूछेंगे तो इसके अंदर आप क्या रीड करेंगे तो मैं बोलूँगा इसमें पॉजिटिव रीड करूँगा कि चाइना का ठीक होना ज़्यादा अच्छा है ग्लोबल मार्केट्स और पूरे ओवरऑल सिनेरियो के लिए। और इसमें ध्यान रखिएगा, चाइना जब इस तरह का डाटा देगा ना, दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। पहला, ये जो एक्सपोर्ट से जुड़ी हुई, ट्रेड से जुड़ी हुई, शिपिंग वाली कंपनीज, ये सब जुड़ी हुई कंपनी, एक तो ये, और दूसरा मेटल्स पे भी इसका इनडायरेक्टली इम्पैक्ट आता है, ठीक है। तो मेटल्स का कंजम्पशन और प्रोडक्शन दोनों के मामले में चाइना सबसे बड़ा है और ये शिपिंग से जुड़ी हुई कंपनीज भी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। आगे फिर तो स्पेसिफिक हो जाता है कि कौन सी चीज़ आप कहाँ पे देखें। खैर हम आगे बढ़ रहे हैं। एक खबर अभी थोड़ी देर पहले आशीषा हमको बता रही थी कि 16 तारीख को जी एंटरटेनमेंट की एक बैठक है फंड रेजिंग को लेकर। ये शेयर चला नहीं है, ये शेयर टूटा भी तो नहीं है, ये दोनों ही हिस्से इसके साथ में है। ये 150 के आसपास ऐसे फेविकॉल का मजबूत जोड़ होता है ना, चिपक के बैठ गया है। आप पिछला एक महीना उठा के देखो, दिखाना इसका एक महीने का चार्ट, आप एक महीना उठा के देखिए। अरोड़ा जी आपके पास आ रहा हूँ, जब तक आप भी चार्ट देखना, हाँ जी एंटरटेनमेंट के लिए जरा मैं भी स्क्रीन पर दिखाता हूँ। एक मंथ का चार्ट दिखाओ, वन मंथ, प्रोड्यूसर साहब थोड़ा फास्ट। तो आप देखेंगे एक महीने के अंदर इसने कुछ खास नहीं किया और ये एज इट इज़ रेंज के अंदर उल्टा गिरा ही है ग्यारह परसेंट। आप ये भी सोच लो आप, ठीक है। अरोड़ा जी अब खबर आ रही है, पैसा जुटाएंगे ना जुटाएंगे सोलह तारीख के बाद पता लगेगा। मेरा अपना असेसमेंट कहता है कि फंड रेज हो जाएगा इनसे, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, लास्ट टाइम भी उन्होंने करके दिखाया हुआ है। तो क्या चलेगा, क्या ये शेयर चल सकता है यहाँ से?
देखिए लास्ट टाइम भी अ, हमारी जी जी के बारे में बात हुई थी, तब 130 35 था, वहां से स्टॉक ने दौड़ लगाई थी 170 और स्टॉक ने हायर हाई का पैटर्न बनाया था। मुझे लगता है अभी जो स्टॉक ने बेस बनाया 125 130, अ, लास्ट कुछ हफ्तों में, वो बहुत इंपॉर्टेंट बेस है और शायद वो नहीं टूटे। बट एक breakout trade, trade momentum trade के लिए हमें वन फिफ्टी फाइव के लेवल को एक बार ब्रेक होने देना चाहिए, वहां पे स्टॉक में अच्छा मोमेंटम आ सकता है। अभी स्टॉक एक कंसोलिडेशन फेज में चल रहा है, डाउनवर्ड ट्रेंड में चल रहा है। एक बार 155 ब्रेक होता है वहां से बाय कर सकते हैं। स्टॉप लॉस रखना चाहिए 147 का और टारगेट रहेंगे इसमें अ, 165 से लेके 170।
डन सर, तो आप ये कह रहे हैं कि इसके अंदर टारगेट अभी भी 170 तक ही खुल, देखिए है एक रेंज का स्टॉक, इसमें कोई बात नहीं, और ये चलेगा खबर से। आप सोचे इसमें हम टेक्निकली दिमाग लगा लें कुछ नहीं होगा। आप सोचे इसके अंदर हमको, अब तो खैर डेरिवेटिव का पार्ट भी नहीं रहा, एफ एंड ओ से बाहर हो गया ये, लेकिन फिर भी अगर आप सोचे कि कुछ और नहीं होगा, इसमें से दो ही लोग इसको अच्छे से मोमेंटम दे सकते हैं। पहला, या तो इस कंपनी को लेकर कोई एक्विजिशन की या बेचने की या कोई और बड़े चेंजेस की खबर आए जो कि मैनेजमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से ड्यू है, ठीक।
दूसरा, या तो इस तरह की खबरें आए, फंड रेजिंग होना या इस तरह की, ये भी वेटेज रखती है, लेकिन ये सेकंड लेग की वेटेज रखती है। फर्स्ट लेग में तो कंपनी का हेर फेर होना चाहिए, ऊपर नीचे प्रमोटर स्टेक, एमडी का पोजीशन बदलना, ये सब, ये सबसे बहुत तेज़ असर आएगा। फिलहाल के लिए नोटिस करवा दिया, तो आप चाहें तो हल्का फुल्के पोजीशंस ले भी सकते हैं। फेयर वैल्यू पे यहाँ पे दिखता है शेयर। एक मैं शेयर <clears throat> अंशुल जैन आपसे पता करूंगा, आप कह रहे हैं ना कि कैश के stocks पर आप ज़्यादा ध्यान देंगे, मैं शुगर पे काफ़ी बुलिश हूँ सर, और कल आप एक एक शुगर का स्टॉक दिखाओ जरा प्रोड्यूसर्स आप स्क्रीन पर, बजाज हिंदुस्तान, रेणुका, द्वारकेश, बलराम, ज़्यादातर शुगर stocks आपको ठीक दिखे होंगे और वो अच्छे चले भी हैं। इसी कड़ी में मैंने एक और शेयर भी निकाला है सर, वो है राणा शुगर। मैं अपनी स्क्रीन से दिखाऊंगा वो आपको चार्ट, आप जरा देखिएगा। मेरे को लग रहा है बढ़िया बेस बना हुआ है, एक ब्रेकआउट की होगी इसके अंदर तैयारी, अब अच्छा मूवमेंट दे सकता है, कम से कम 10% चलना चाहिए, 10 भी का उससे ज़्यादा ही चलना चाहिए, 20%, 30 रुपये का मेरा टारगेट है सर। ये चलेगा क्या राणा शुगर?
देखिए डिम्पी जी, स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर से स्टार्ट करूंगा। बजाज हिंदुस्तान जो आपने डिस्कस किया है, ये हमने ट्यूसडे अपने क्लाइंट्स को बाय दिया था 43 में, ऑलमोस्ट सात आठ परसेंट बढ़ गया हमारा टारगेट लगभग यहाँ पे 54 का इमीडिएट बेसिस पे है। दूसरा राणा शुगर में भी बहुत बेहतरीन चार्ट स्ट्रक्चर बना है, वीकली चार्ट पे कप हैंडल पैटर्न है, almost on the verge of breakout है और वीकली पे जो हैंडल बना है ये एक्सट्रीमली टाइट है। तो जब इतने टाइट हैंडल से ब्रेकआउट आता है जो 26.4 के ऊपर है तो स्टॉक में 20 परसेंट का मूव बहुत तेजी से आता है। तो राणा शुगर को बाई करके चलना चाहिए। बजाज हिंदुस्तान अगर आपके पास है तो वहां पे 50 परसेंट प्रॉफिट बुकिंग करके कैपिटल राणा शुगर में कन्वर्ट कीजिए। छब्बीस रुपए तीस पैसा निकलते से स्टॉक में एकदम से बीस परसेंट का एकदम स्पर्ट आएगा और वॉल्यूम्स के साथ आएगा, क्योंकि वॉल्यूम एक्सट्रीमली टाइट है इस हैंडल में। और हैंडल तक जब हम नेकलाइन तक गए थे तब वॉल्यूम डेढ़ सौ दो सौ परसेंट की वॉल्यूम बार्स बनी थी। तो वॉल्यूम पैटर्न भी बहुत अच्छा है, प्राइस पैटर्न भी बहुत अच्छा है। छब्बीस तीस के ऊपर केवल ब्रेकआउट की जरूरत है।